The Live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, मैं हूँ रंजीत झा और आप देख रहे हैं the Live Tv. भगवान कृष्ण की चेतावनी याद है क्या आपको? दो न्याय अगर तो आधा दो, यदि इसमें भी कोई बाधा हो तो दे दो केवल पाँच ग्राम, रखो अपनी धरती तमाम। दुर्योधन वो भी दे ना सका, आशीष समाज की ले ना सका, याचना नहीं अब रण होगा। मैंने यह पंक्ति बस इसलिए आपके सामने दोहरा दी है कि महाभारत भी कहीं ना कहीं सियासत से भरी पड़ी थी और इस वक्त राजस्थान में जैसे ही भजन लाल की सरकार बनी है, एक बड़ी खबर सामने आ गई है। आपको तो ऐसे पता ही है कि वसुंधरा राजे ने भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से बस एक साल का ही कार्यकाल मांगा था, पाँच साल का ना सही तो बस एक साल का ही दे दीजिए, लेकिन नड्डा साहब वो भी नहीं माने। तो ठीक वही स्थिति है जब कृष्ण पांडव के लिए कौरवों के पास यही याचना करने जाते हैं और दुर्योधन दुत्कार देता है तो फिर वहाँ रण हो जाता है। तो क्या इस वक्त इस शपथ ग्रहण समारोह के बाद धीरे-धीरे बीजेपी के अंदर भीतरघात की बड़ी तैयारी शुरू हो गई है? क्या बवाल मचने वाला है? क्या बड़ा विद्रोह होगा? दरअसल जो खबर आई है कि वसुंधरा राजे के चाहने वाले विधायक, यानी उनके जो समर्थक हैं, वफादार हैं, वो सब बगावत को बेताब हैं। वसुंधरा राजे भी सही मौके की तलाश में हैं। बताया जा रहा है कि इस वक्त अगर कांग्रेस के विधायकों का साथ उन्हें मिल जा रहा है तो ये टोटल एक सौ उनतीस विधायकों का समर्थन लेकर मुख्यमंत्री पद के लिए दावेदारी ठोक सकती है। अब यह कितनी जल्दी यह घटना घटित होने वाली है यह तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन यह बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है कि कहीं ना कहीं एक सौ उनतीस विधायक मचल उठे हैं बीजेपी को सबक सिखाने को। वसुंधरा राजे क्या वही बातें यहां बताना चाहती हैं? आपको यहां यह भी ध्यान देना होगा कि न सिर्फ वसुंधरा राजे की छुट्टी हुई, बल्कि वसुंधरा राजे के वफादारों को भी भजन लाल की कैबिनेट में जगह नहीं दी जा रही है, जिसके चलते बगावत के सुर और भी काफी तेज हो चले हैं। इसको लेकर एक तस्वीर आप अपने स्क्रीन पर देखिए। इसमें आप देखेंगे कि अशोक गहलोत और वसुंधरा राजे उसी मंच पर बैठी हुई हैं जहाँ पर भारतीय जनता पार्टी ने भजन लाल के शपथ ग्रहण समारोह का आयोजन किया और दोनों आपस में खूब बातें कर रही हैं, हंस रहे हैं, मुस्कुरा रहे हैं। साथ में गजेंद्र सिंह शेखावत भी हैं। ये वो हैं जो वसुंधरा राजे के एंटी हुआ करते थे।
यह तस्वीरें कहीं ना कहीं यह बयान कर रही हैं कि सीनियर नेता कितने खफा हैं अपने उपहास को लेकर। पार्टी के अंदर उन्हें दरकिनार करने की जो सियासत बीजेपी ने शुरू की है और अचानक से पहली बार के विधायक को मुख्यमंत्री बनाया है, वो पार्टी को बड़ा नुकसान कर सकता है। क्योंकि बीजेपी जिस प्लानिंग के साथ चल रही है उसमें कतई यह नहीं है कि वो कार्यकर्ता को मुख्यमंत्री बना रही है। इसमें सिर्फ इस बात की चिंता है कि दिल्ली की तरफ आँख उठ, उठाकर देखने वाले ऐसे नेताओं की फहरिस्त काफी कम हो जाए और जो भी सामने आए उसे सीधे साइड कर दिया जाए। लेकिन वसुंधरा राजे जनाधार वाली नेता हैं और उन्होंने यह दावा कर दिया था पहले भी कि 60 से 70 विधायक उनके साथ खड़े हैं और ये विधायक जब चाहें वसुंधरा राजे के इशारे पर बीजेपी को तोड़ सकते हैं। ऐसी परिस्थिति में बीजेपी क्या करेगी जब कांग्रेस का भी समर्थन मिल जाएगा, एक सौ उनतीस विधायकों जो हैं सामने आ जाएँगे तो क्या होगा? तो सरकार किसकी बन जाएगी? कांग्रेस की। अब ये पूरे मामले को समझने के लिए आपको मैंने कहा कि वो तस्वीर देख लीजिए जो इस वक्त वर्तमान के हैं। वसुंधरा राजे अब बिल्कुल बेखबर बेपरवाह उस मंच पर तो हैं, लेकिन अंदरूनी सियासत जो पक रही है, जो सियासी खिचड़ी पक रही है, वो ये बयान कर रही है कि कहीं ना कहीं बीजेपी को आने वाले समय में बहुत बड़े बगावत के लिए तैयार रहना होगा और उससे निपटने के उपाय भी खोजने पड़ सकते हैं। हम आपको दिखाते हैं कि इस वक्त जैसे भारतीय जनता पार्टी के पास 115 विधायक हैं, 60 अगर निकल जाएँगे तो उनके पास महज 55 विधायक बचेंगे और फिर इधर कांग्रेस के पास उनहत्तर विधायक हैं। ये अगर आप जोड़ लेंगे तो एक सौ उनतीस का आंकड़ा तो वैसे ही पहुँच जाता है जो वसुंधरा राजे के समर्थन में विधायक खड़े हो पाएँगे। तो निश्चित तौर पर कुछ बड़ा होने वाला है। तस्वीरें भी बयान कर रही है, ये विजुअल्स भी आप जैसे जैसे मंच देख रहे हैं कि मंच पर जो हँसी मजाक का दौर है, ये वसुंधरा राजे और अशोक गहलोत के बीच की केमिस्ट्री, पॉलिटिकल केमिस्ट्री, जिसको लेकर कभी सचिन पायलट ने भी कहा था कि सोनिया गांधी से ज्यादा अशोक गहलोत वसुंधरा राजे जी के नेता हैं, यानी वसुंधरा राजे की बात अशोक गहलोत मानते हैं और कई दफे दोनों ने मंच साझा किया। आज भी मंच साझा किए तो आजू बाजू बैठे हुए थे। और इससे पहले भी एक तस्वीर सामने आई जब वसुंधरा राजे इन सब चुनावी कार्यक्रम के दौरान अशोक गहलोत के साथ बैठी हुई थी। तब यह कहा जाने लगा था, क्या वसुंधरा राजे अपने पार्टी कमान से नाराज चल रही है? उस वक्त तो सब कुछ ठीक था, चुनावी नतीजे आए तो वसुंधरा राजे ने शक्ति प्रदर्शन करना शुरू कर दिया और उसके बाद उनके घर विधायकों का जमावड़ा भी लगने लगा। इससे खफा बीजेपी आला कमान उन्हें हिदायतें देता रहा, लेकिन वसुंधरा राजे और उनके बेटे दुष्यंत नहीं माने।
तभी एक ट्वीट भी आ गया इंडिया गठबंधन का कि देखिए कि वसुंधरा राजे कांग्रेस के साथ मिलकर सरकार बना सकती है, कांग्रेस समर्थन करेगी, वसुंधरा राजे मुख्यमंत्री बन सकती है। ऐसी संभावनाएँ तलाशी जाने लगी थी और उस संभावनाओं को अब बल मिलता भी दिखाई पड़ने लगा है। परिस्थिति यह है कि कांग्रेस चाहे तो वसुंधरा राजे को मुख्यमंत्री बना दे और बीजेपी की नींव वहाँ से अचानक से हिला दे। क्या वसुंधरा राजे ऐसा करेंगी? दरअसल वो ऐसी नेता हैं जो लगातार अपने दम पर राजस्थान में बीजेपी का सिक्का मजबूत किए हुए रही थी, लेकिन उन्हें दरकिनार क्यों किया गया? एक ट्वीट भी हमने देखा ही था जिसमें कहा जा रहा था कि 70 साल की वसुंधरा राजे, इकहत्तर साल के रमन सिंह, चौसठ साल के शिवराज सिंह को तिहत्तर साल के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दरकिनार कर दिया, यह कहते हुए कि आप बहुत सेवा कर लिए, बहुत सीनियर हो गए, आपको दूसरे काम में लगाए, और वो खुद तिहत्तर साल के। तो क्या वसुंधरा राजे राजस्थान के सियासत से खुद को समेट लेंगी? क्या वो इस तरीके की नेता हैं? क्या उनकी ऊर्जा, क्या उनकी शक्ति पॉलिटिकली कमजोर पड़ गई? ऐसा बिल्कुल नहीं है। जब इनके समर्थक बीजेपी आला कमान के निर्देश के बावजूद भी उनके घर पर जाकर बैठकें कर सकते हैं, तो बगावत करने में कितना ही वक्त लगने वाला है। कुछ लोग वसुंधरा राजे, गजेंद्र शेखावत और अशोक गहलोत के एक साथ बैठे वीडियो क्लिप पर कमेंट कर रहे हैं। एक तंज है, सुनील चौधरी ने लिखा भी है उसी वीडियो को शेयर करते हुए, कितने साल चलेगी यह सरकार? गजेंद्र सिंह, वसुंधरा राजे एवं अशोक गहलोत आपस में एक दूसरे को पूछते हुए, ये भजन लाल की सरकार कितने दिन चलेगी? ये वही भजन लाल हैं जो इस कदर अब रिमोट कंट्रोल सीएम कहलाएँगे, जिनका अपना कोई जनाधार नहीं होगा, जो दूर दूर तक भविष्य में अपने दम पर 10-20 विधायक नहीं जिता सकते। फिर चाहे वो विष्णुदेव साय ही छत्तीसगढ़ में क्यों ना हो या फिर मध्य प्रदेश में मोहन यादव ही क्यों ना हो, ये सब ऐसे नेता हैं जिनका अपना कोई फेस वैल्यू नहीं, अपना जनाधार नहीं है। ये कैसे सत्ता तक पहुँचे हैं? सिर्फ इसलिए कि दिल्ली तक इनकी आवाज उठ नहीं पाए, और जब उठाने की बारी आए, 15-20 साल लगे उठाने में, तब तक फिर इनसे सत्ता ले ली जाए, इन्हें भी सीनियर बताकर साइड कर दिया जाए। अब कुल मिलाकर राजस्थान में ऐसी सियासत को वसुंधरा राजे कितना एक्सेप्ट करेंगी? अगर बगावत हो गई तो बीजेपी कहीं की नहीं रहेगी, यह यकीन मानिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
The Live TV, सच सबसे आगे।